नुश्कर हंड्स, स्वागत आपका मारे सेनल में आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी चाहिए बताऊंगा जो कि आपके खांसी, सर्थी, जुखाम, गला खराब इन सबी चीजों को ठीक कर देगा और जिन लोगों को काफी पुरानी खांसी है या दो तिन दिन से ठीक नहीं हो रहा है और दवाई ले रहे हैं वो काफी और उसके बाद भी वो खांसी जो है वो ठीक नहीं हो रहा है या गला खराब जो है वो ठीक नहीं हो रहा है उसके लिए भी ये काफी बेनेफिट काफी फैदा करेगा उसके लिए भी चलिए इस वीडियो को स्टाट करते हैं. स्टाट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर अब तक आपने हमारे सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज आप हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी हम new video upload करते जाए उसकी notification आपको मेल जाए तो चलिए इस video को start करने से पहले मैं आपको बताना जाओंगा सबसे पहले हमें चाहिए अधरक, इलाइची, तूल्ची के पत्ते, काली मिर्च, लॉंग और एगलास पानी तो चलिए इसको हम start करते हैं सबसे पहले जो हमने क्या करना है, एगलास पानी को गरम कर लेना है उसके बाद इसमें ज्यादा ने, सिर्फ तीन या चार इसमें लॉंग डाल दीजिए उसके बाद इलाइची डाल दीजिए, दो या तीन उसके बाद आप इसमें थोड़ी काली मेट डाल दीजिए और उसके बाद इसमें छोटा चमच अध्रक डाल दीजिए प्राइफ है और लास्ट में आपने डालना है तोल्ची के पत्तर करा दीजिए और इसके बाद इसको आपने 5-10 मिनेट अच्छे से उबाल लेना है, ताकि जो यह सार आ कुछ है मिक्स हो जाए तो आप अच्छे से ढख दीजिए और उसके बाद five minutes इसको बरनें लो यह लिजी युट्स, युजी फ्रेंड्स इसको दस मिनट हो चुकी है अब इसको आपने क्या करना है एक ग्लास में छान लेना है और युज फ्रेंड जो आपकी चाय है वो रेडी हो चुकी है, इस चाय को आपने दिन में दो से तीन बार पीना है, और इसको आप दो तीन दिन पीके देखिए, जो आपकी खांसी है, वो एकदम खतम हो जाएगी, या जुखाम, गला खराब, या कुछ भी जैसे चाती में दर दोना, कुछ भी ज अच्छा लगाओ, तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए, थैंक्यू फार वाचिंग,